सबसे पहले तो बात शुरू करते हैं Gravitation की, है। Gravitation में सबसे पहला कंसेप्ट आता है कि भाई प्लैनेट्स के बारे में बात की जाए, ठीक है। देखिए प्लैनेट्स के बारे में बात करते हैं। प्लैनेट्स आप जानते हैं प्लैनेट्स क्या होते हैं? Those heavenly bodies which revolve around the sun, ठीक है। यानी कि हेवनली बॉडी कहते हैं ना, यानी हेवनली बॉडी कहते हैं ना, तो अर्थ भी हेवनली बॉडी हो गई, तो हम लोग हेवन में रहते हैं, हेवन को हिंदी में स्वर्ग कहते हैं, तो हम अपने नाम के आगे स्वर्गीय लगा सकते हैं, स्वर्ग के रहने वाले। अरे भाई हेवनली बॉडी कहा गया, earth is also heavenly body. तो those bodies which revolve around the sun, those are known as heavenly bodies, ठीक है, सॉरी प्लैनेट्स। जनरली नाइन प्लैनेट्स हुआ करते थे, ठीक है। अब चूंकि जो प्लूटो है उसे ड्वार्फ प्लैनेट कह, कह, कहा गया है, बौना बहुत छोटा हो गया है वो, यानी वो उन प्रॉपर्टीज़ को फॉलो नहीं करता जो प्लैनेट्स को करनी चाहिए, ठीक है। तो पहले तो हम बात करते हैं कि वो आठ प्लैनेट्स कौन-कौन से हैं, तो उन्हें याद करने के लिए आप याद कर लीजिएगा, my very educated mother just shown us. देखो अभी तक तो हम पढ़ाते थे नाइन प्लैनेट्स, ठीक है, ये पढ़ाया जाता था कि my very educated mother just shown us nine planets, <clears throat> ये पढ़ाते थे। अब बच्चों ने कहा भाई आपका तो फुल फॉर्म गड़बड़ हो गया, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. तो अब ये तो फुल फॉर्म गड़बड़ हो गया, आपका अर्थ भी गड़बड़ हो गया। तो हमने कहा my very educated mother just shown us नाई, नाई माने नौवा जो बाल बनाता है, यानी कहा बेटा यही नाई है, यहीं पे आगे अपना शेविंग वेविंग कराते रहना, नहीं अब बनाना है फुल फॉर्म, क्या किया जाए, मजबूरी है। तो ये आपके एट प्लैनेट्स हैं जो एक ऑर्डर से लिखे हुए हैं according to the distance from the sun. जो मरकरी है that is very nearest to the sun and now Neptune is very far away from the sun, और अर्थ हमारी थर्ड नंबर पे है। आप कल्पना करिए अगर अर्थ मेरी फर्स्ट नंबर पे होती तो हमें गैस की जरूरत नहीं पड़ती, हम ऐसे रोटी धूप में रखते और सिक जाती, ठीक है। और चूंकि उस टेम्परेचर में रहने के हम आदी होते तो हमारा कलर भी वैसा ही होता जैसा अभी है इस समय। तो ये तो हो गए आपके प्लैनेट्स, ठीक है। अब प्लैनेट्स के मोशन के बारे में सबसे पहले और भी मैथमेटिशियन ने बताया है, साइंटिस्ट ने बताया, ये केपलर साहब ने बताया। तो लिखिए Kepler'sLawOfPlanetaryMotion, Kepler'sLawOfPlanetaryMotion.
Kepler's law of PlanetaryMotion. तुम्हारा यूटी कब होना है बता रहे हो? अरे दादा बहुत लंबी बात बता रहे थे। <laughs> दैट इज वन मंथ। अच्छा सुनिए, चूंकि फ्राइडे इज द फर्स्ट जनवरी, नहीं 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 नहीं, लेकिन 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 थर्टी फर्स्ट को हम पढ़ाना चाहते हैं, मतलब हम आपका लॉस, आप लॉस चाहो तो कोई दिक्कत, हमें कोई दिक्कत नहीं, या तो थर्ड, थर्ड को पढ़ लीजिए संडे वाले दिन, या तो उसके एक दिन, एक दिन पहले थर्टी फर्स्ट है तो हैं, अच्छा ज़्यादा हो जाएगा, हाँ तो थर्ड को टाइमिंग दोपहर की रहेगी, क्योंकि संडे को और भी एन टी एस सी के एक दो बैच होते हैं, वही तीन चार बजे के आसपास हम रखेंगे। जैसे इस बार, इस बार रखा था ना हमने तीन बजे के आसपास, तो वही हो जाएगा, तो वो फ्राइडे का आपका क्लास हो जाएगा, ठीक है। खैर छोड़िए, अब बात करते हैं Kepler'sLawOfPlanetaryMotion. अब सिलेबस का बोल दो क्या क्या है, हमको हमारे पास सिलेबस में है नहीं। नहीं मेरे पास तो है, लेकिन इस समय बताया ना कि जब पहले से मालूम होता है कि हमें पढ़ाना क्या है, ठीक है, तो हम तैयार होके बैठते हैं, अपने आप को तैयार करते हैं, नोट्स बनाते हैं, लिखते हैं, एक बिल्कुल एक होता है इसे बिल्कुल अब फिल्म में शूटिंग करनी है तो बिल्कुल तैयार होके बैठते हैं। अब हम न्यूमेरिकल के लिए तैयार, तैयार बैठे थे, ठीक है। चलिए हम Newton's law of Gravitation से स्टार्ट कर देते हैं, ये छोड़ देते हैं, फिर हम बाद में बता देंगे। खैर अच्छा लगता तो अच्छी बात है। देखिए Planetary Motion के बारे में केपलर साहब ने बताया। एक्चुअली केपलर के जो गुरु थे, जो टीचर थे, उनका नाम मुझे याद नहीं है, उन्होंने बताया था। उनके बाद उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया केपलर साहब ने। पहला तो उन्होंने लॉ दिया कि भाई जो हमारे प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों ओर घूमते किस ऑर्बिट में हैं। तो पहला उनका नियम था law of orbits, law of orbits. उन्होंने कहा all the planets revolve around the sun in the elliptical orbit. लिखते हुए जाओ, all the planets revolve around the sun in the elliptical orbit and sun remains at the focus of orbit, and sun remains at the focus of orbit. देखिए इलिप्टिकल ऑर्बिट हमने बोला है, तो चूंकि इलिप्स मैथमेटिक्स में बताया जाएगा, देखो ध्यान से, हाँ वही वही बता रहा हूं मैं। देखो ये एलिप्स होता है, ठीक है, यहां पर दो फोकस होते हैं, इन दो में से किसी एक फोकस पर आपका सन होता है, ठीक है, किसी एक फोकस पर होता है। मैं मान लेता हूं ये this is the location of sun, यहां पर सन है और जो प्लैनेट होते हैं इस सन के चारों ओर एलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव किया करते हैं। ये उनका नियम था ऑर्बिट्स के बारे में, लॉ ऑफ ऑर्बिट। नंबर टू दिया था लॉ ऑफ एरियाज, दूसरा नियम दिया लॉ ऑफ एरियाज। इसके डेरिवेशन भी होते हैं लेकिन आपके लेवल में वो नहीं है, आपके लेवल में है ही नहीं वो, ग्रेजुएशन लेवल में आप उसको प्रूव भी करेंगे। लॉ ऑफ एरियाज देखिए, पहले समझिएगा इसकी लैंग्वेज। <clears throat> मैं फिलहाल <clears throat> इस लाइन को हटाता हूं यहां से, केवल एक <clears throat> लाइन लेता हूं, <clears throat> ये हटा देता हूं, ये हमारा सन हो गया, बाद में बनाएंगे हम। देखो जैसे कोई प्लेनेट, ये सन है हमारा, ठीक है, मान लिया कोई प्लेनेट है ए पॉइंट पे है, टी सेकेंड बाद वो प्लेनेट बी पॉइंट पे पहुंच गया, ठीक है। अब <clears throat> ए से बी, ए से जो प्लेनेट है उसे सन को मिलाने वाली ये लाइन है ऐसे, अब थोड़ी देर बाद हो गई एस बी। अगर मैं कहूं कि ये जो लाइन है वो इस टाइम इंटरवल में कितना एरिया कवर करती है, तो आप कहेंगे भाई ये एरिया इतना कवर करती है, ठीक है। इसके बाद हमने देखा थोड़ी देर बाद ये सी पॉइंट पे पहुंच गया, ये लाइन हमने मिलाई और जितने टाइम में ए से बी तक पहुंचा है उतने टाइम में ये सी से डी तक पहुंच गया, तो इतने एरिया कवर की उसने। तो हमने कहा भाई जो लाइन है, line joining the sun to the planet sweeps out, sweep माने होता है झाड़ू लगाना, ऐसे होते ना, ऐसे झाड़ू लगाई जाती है, ऐसे ऐसे, ठीक है। Sweeps off equal area in the equal time interval, मतलब सन से और प्लेनेट को मिलाने वाली लाइन सेम इंटरवल में सेम एरिया कवर करती है। तो लिख लीजिएगा, the line joining the planet to the sun, the line joining planet to the sun sweeps out equal area in equal time interval, equal time interval. इसका मतलब यह हुआ कि इक्वल टाइम में इक्वल एरिया कवर करती है। देखिए जैसे यूनिट टाइम में यूनिट डिस्टेंस कवर करेगी तो आप कहेंगे वेलोसिटी है, तो इसकी एरियल वेलोसिटी सेम रहती है। That is, that is the aerial velocity of the planet remains constant. That is the aerial velocity of the planet remains constant.
अब अगर हम मान लें कि कोई प्लैनेट है वो ए, किसी टाइम इंटरवल में ए से बी तक जाता है, in the mean time interval it goes from C to D. <clears throat> तो लिखिए if any planet revolve around the sun, if any planet revolve around the sun <coughs> revolve around sun goes from A to B in any time interval, goes from A to B in any time interval and C to D in the same time interval, and C to D in the same time interval, then area ASB is equal to area CSD. ये एरिया सेम होती है। ये तो दूसरा नियम हो गया। मैंने पहला उन्होंने ऑर्बिट के शेप के बारे में दिया, तीसरा उन्होंने ये नियम दिया, थर्ड लॉ उनका था law of periods, third law उनका था लॉ ऑफ पीरियड्स। पीरियड का मतलब टाइम पीरियड की बात हो रही है। देखिए उन्होंने कहा कि भाई जब सन रिवॉल्व करता है तो ये इसकी मेजर एक्सिस है, ये इसका सेंटर है, ठीक है। तो उन्होंने कहा जो टाइम पीरियड होता है इसका, ठीक, अब साफ साफ दिख रहा है कि भाई इसकी डिस्टेंस अलग अलग जगह अलग अलग है, तो इसका जो टाइम पीरियड होता है, टाइम पीरियड का स्क्वायर, इसकी या तो एवरेज डिस्टेंस आप बोल दीजिए, average distance of planet from the sun, या इसको कहते हैं आप सेमी मेजर एक्सिस। अगर ये ए मान लें तो this is semi major axis. भाई मेजर एक्सिस टू ए होती है, स्टैंडर्ड इक्वेशन आपने अगर पढ़ा हो तो मेजर एक्सिस टू ए होती है, ठीक है। तो आप लिखेंगे, लिखिए the square of the time period of planet, the square of time period of revolution of any planet, revolution of any planet around the sun, around the sun. Revolution इसलिए बोला गया कि भाई प्लैनेट अपने <clears throat> ऑर्बिट के चारों ओर भी घूमता है ना, स्पिन भी करता है। Around the sun is directly proportional <clears throat> is directly proportional to the cube of cube of the semi major axis of the orbit. The semi major axis या आप average distance, mean distance from the sun कह सकते हैं। Semi major axis of the orbit, यानी T square proportionate R cube, ये उन्होंने रूल दिया था। अब चूंकि कोई भी Gravity के बारे में रूल हो, प्लेनेट के बारे में हो, न्यूटन साहब चुपचाप रहे तो हो नहीं सकता। तो न्यूटन साहब ने अपना कंक्लूजन दिया Kepler's Law में। देखिए Newton's conclusion, Newton's conclusion from Kepler's Law, Newton's conclusion from, उन्होंने कंक्लूड किया इसको फ्रॉम Kepler's Law. देखिए, देखिए चूंकि तीन रूल थे तो उन्होंने उन्हीं तीन रूल में अपनी अपनी अलग-अलग बात कही। पहला नियम क्या था? पहला रूल था कि जो ऑर्बिटल, ऑर्बिट इलिप्टिकल होता है, तो उन्होंने कहा भाई ऐसा है कि मोस्ट ऑफ द प्लैनेट लगभग सर्कुलर ऑर्बिट मूव करते हैं। देखिए according to Newton most of the planet revolve around the sun in the circular orbit, circular orbit. पहला तो ये उन्होंने भंगस मार दी उनके नियम में कि आप जो बता रहे हो इलिप्टिकल में वो सर्कुलर होता है, एक्चुअल नहीं होता। देखिए सिंपल सी बात है, अगर सर्कुलर ऑर्बिट होती, सुनिए ध्यान से, तो हमारी अर्थ में मौसम हमेशा एक जैसा रहता। कभी हम नज़दीक हो जाते हैं सन के, कभी हम दूर हो जाते हैं सन से, तो थी इलिप्टिकल। लेकिन अब इनको मालूम था कि एग्जैक्ट मेरा नियम सही नहीं है, तो उन्होंने कहा मोस्ट ऑफ द प्लेनेट। तो मोस्ट में जो बहुत नज़दीक हैं, जो बहुत दूर हैं, उनको छोड़ के जो प्लैनेट्स होते हैं वो सर्कुलर ऑर्बिट में मूव करते हैं, ठीक है। और दूसरा नियम उन्होंने क्या कहा था कि एरियल स्पीड सेम होती है। न्यूटन साहब ने कहा भाई ऐसा नहीं है, उसकी एरियल स्पीड नहीं है, उसकी जो आपकी, अ, सर्कुलर ऑर्बिट में जो लीनियर स्पीड होती है वो सेम होती है। And the linear orbit of the planet remains constant, and the linear velocity, speed कहिए, linear speed of the planet remains constant. Linear speed of the planet remains constant. देखिए उन्होंने कहा मान लिया अगर हम प्लेनेट का मास m मान लें और, अ, रेडियस जो ऑर्बिट के वो r मान लें, तो द सेंट्रीपिटल फोर्स जो एक्ट करेगा प्लेनेट पे F is equal to M V square upon R, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर, अगर आपको सर्कुलर ऑर्बिट में मूव करना है तो आपको एक फोर्स लगेगा आपके ऊपर, सेंट्रीपिटल फोर्स। अच्छा, अब v कैसे निकाला जाए? As v is equal to Speed is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। चूंकि टाइम हम लेंगे यहां पर टाइम पीरियड, तो जब टाइम पीरियड लेंगे तो डिस्टेंस क्या आएगी, टू पाई आर। सो अगर हम यहां पर v की वैल्यू रख दें तो F is equal to m upon r into four pi square r square upon t square. Time period के लिए जो केपलर का नियम था उन्होंने ऐसे लिखा, as t square is equal to K R cube, K R cube. So F की वैल्यू आएगी F is equal to m upon R into four pi square R square upon K R cube. जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो फोर आएगा, पाई स्क्वायर आएगा, एम आएगा, पाई स्क्वायर आएगा अपान के आएगा और एम अपान आर स्क्वायर अलग जाएगा। तो ये एफ आया। जरा ध्यान से समझिएगा, प्लैनेट टू प्लैनेट क्या चीज यहां चेंज हो रही है, एम चेंज हो रहा और आर चेंज हो रहा है, यानी कि उन्होंने कहा F proportionate M upon R square, यानी मेन ये लॉ उन्होंने बताया कि जो फोर्स सेंट्रीपिटल लगता है प्लैनेट के ऊपर ड्यू टू द सन, वो मास ऑफ द प्लैनेट के प्रोपोर्शनेट होता है और इस इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है। नोट करिए। तो इस पर केपलर ने, न्यूटन साहब ने तीन कंक्लूजन दिए। अकॉर्डिंग टू न्यूटन, लिखवा मैं नहीं रहा हूं, according to Newton when planet move around the sun then a centripetal force act, act on the planet. Planet के ऊपर एक सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट करता है, पहली बात। और वो जो फोर्स होता है वो that is directly proportional to the mass of planet and inversely proportional to the square of the distance of the planet. ठीक है, अब इसके बाद एक रूल जो उन्होंने बताया वो जरा समझने वाला है। उन्होंने कहा है जो फोर्स होता है ना, ये म्यूचुअल फोर्स होता है, यानी here F is mutual force, here F is mutual force. Mutual का मतलब ये हुआ कि ऐसा नहीं है कि प्लैनेट पे ही फोर्स लग रहा है, प्लैनेट भी सन के ऊपर फोर्स लगाता है। यानी कि अगर if capital M is the mass of sun, अगर जो है सन का जो मास है वो कैपिटल एम हो, then F proportionate capital M होता है। यानी एफ यहां पर आपने क्या देखा था, यहां एफ प्रोपोर्शनेट स्मॉल एम था और F proportionate one upon R square था। ये दो बातें आपने देखी थी। तो उन्होंने कहा तीसरी बात ये भी होती है, ये म्यूचुअल फोर्स है, जितना फोर्स प्लेनेट सन पे लगाता है वैसा ही उतना ही फोर्स प्लेनेट सन भी प्लेनेट पे लगाता है, दोनों चीजें होती हैं। सो, अगर तीनों इक्वेशंस को मिला दें by equation one and one two and three, तो आएगा F proportionate capital M into small m upon R square. ये यहां से न्यूटन ग्रेविटेशन नियम लेकर के आए थे। न्यूटन साहब यहां पर ग्रेविटेशन नियम लेके आए। जब F is equal to लिखा तो capital G capital M into small m upon R square होता है। कैपिटल G यहां पर क्या है? That is gravitational constant. G is a gravitational constant. G को हम कहते हैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, और इसकी वैल्यू जो होती है six point six seven into ten power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर होती है। और जैसा कि डायमेंशन पढ़ाते वक्त आपको बताया गया था कि डायमेंशन में इसका यूज भी होता है, तो डायमेंशन यहाँ से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। ये Newton's law of Gravitation है। तो अगर आपसे कहें एक्चुअली न्यूटन का जो ग्रेविटेशन लॉ था वो कहाँ से ओरिजिन हुआ था, हाँ वो तो ठीक है, उन्होंने एक फील्ड थ्योरी दी थी न्यूटन ने, अभी उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन जो ओरिजिन किया था वो कहाँ से किया था उन्होंने, केपलर के नियम से, ठीक है। अब लिखिए Newton's universal law of gravitation, Newton's universal law of gravitation. जैसा कि हम बचपन में कहानी हमको पढ़ाई गई थी कि न्यूटन साहब थे एक, पहले हेडिंग कर दें Newton's law of Gravitation कर दें, लॉ ऑफ Gravitation यूनिवर्सल इसलिए हुआ कि Gravity हर जगह है, इसलिए। <clears throat> देखिए एक कहानी हमने पढ़ी है बचपन में कि न्यूटन साहब सेब के पेड़ के नीचे बैठे थे, वो आम का भी हो सकता था, बबूल का भी हो सकता था, तो एक सेब गिरा और नीचे आ गया और उन्होंने नियम दे दिया, ठीक है। तो हमने उसको हंसी में उड़ाया कि भाई आप सेब गिरेगा नीचे ही तो आएगा। लेकिन न्यूटन का मतलब क्या था, न्यू सॉरी न्यूटन का मतलब न्यूटन ही होता है। न्यूटन कहना क्या चाहते थे? न्यूटन ने कहा भाई सेब गिरा तो कोई चीज अगर इसको यहां से यहां तक जा रहा है, मेरा पेन हमने कहा बेटा यहां से वहां चले जाओ, नहीं जाएगा। उन्होंने कहा भाई इसको पकड़ना पड़ेगा, ले जाके यहां रखना पड़ेगा। लेकिन उस पेड़ से जो सेब गिरा था वो अपने आप नीचे आया, किसी ने उसको छुआ ना उसको कोई इंस्ट्रक्शन दिया, ठीक है। और जब ये घटना हर जगह होती है, वो हर जगह अर्थ अवेलेबल है, तो उनका मतलब था कहीं ना कहीं अर्थ का कुछ रोल होगा। तो उन्होंने एक फील्ड कॉन्सेप्ट दिया, वो पहला फील्ड कॉन्सेप्ट उनका अपना था। <clears throat> उनका कहना था कि भाई अर्थ के चारों ओर एक फील्ड है जो इनविजिबल है, लेकिन उस फील्ड में एक ताकत है जो किसी बॉडी को अपनी ओर खींच लेती है। उसका नाम दिया उन्होंने ग्रेविटेशनल फील्ड। फिर हम इलेक्ट्रिसिटी में आ गए तो इलेक्ट्रिकल फील्ड हमने देखा, मैग्नेटिक में गए मैग्नेटिक फील्ड देखा, तो इस प्रकार से हमने फील्ड कॉन्सेप्ट दिया। तो न्यूटन साहब ने कहा कि भाई अर्थ के चारों ओर एक फील्ड होती है और उस फील्ड के अंदर अगर कोई बॉडी आती है तो that experience the force और वो अर्थ की ओर अट्रैक्ट हो जाती है, ठीक है। फिर उन्होंने उसको जनरलाइज किया।
उन्होंने कहा हर मास पार्टिकल जिसके पास भी मास है उसके चारों ओर एक फील्ड होती है और वो दूसरी पार्टिकल को अट्रैक्ट करता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि जब अब मान लिया हम जा रहे हैं और एक कहीं गोबर पड़ा हुआ है, वो अट्रैक्ट कर रहा है हमको, हम नहीं कह रहे, न्यूटन कह रहे हैं, वो हम भी अट्रैक्ट कर रहे हैं उसको। जब both are attracting, why that is not coming to me? A P sir मैं आ गया। एक्चुअली हो ये रहा है कि उस गोबर को बगल में भी कोई अट्रैक्ट कर रहा है ना, उधर भी कर रहा है, हमें चारों तरफ अट्रैक्शन लग रहा है, इसलिए नेट फोर्स हम पे कितना लग रहा है, जीरो लग रहा है। ठीक है, हाँ Gravity चूंकि हमको नीचे घसीट रही है और नीचे Gravity के अगेंस्ट हमको ऊपर कोई नहीं खींच रहा है, इसलिए Gravity तो हमें नीचे लगती है, लेकिन अगल बगल वाले फोर्स एक दूसरे को हमें बैलेंस कर देते हैं, इसलिए हमको ऐसा महसूस नहीं होता है। तो न्यूटन साहब ने कहा कोई भी दो mass, mass particle always attract each other. ठीक है, तो स्टेटमेंट मैंने लिखवा रहा हूं। उन्होंने कहा if two mass particles are there, मैं अर्थ की बात नहीं कर रहा हूं, any mass particle, if their masses are m1 and m2, तो they will always experience a force of attraction, और that force of attraction is proportionate to the product of their masses. If r is the distance, then it is inversely proportional to the square of the distance between these two. यानी अगर दो मासेस m1 m2 हैं तो उन्होंने कहा F proportionate m1 m2 upon r square होता है। तो F is equal to हमने कांस्टेंट कैपिटल G कर दिया m1 m2 upon r square. Actually में ये जो लॉ है ना, वो केपलर के नियम से ही वो मालूम हो गया था उनको कि ऐसा होता है अर्थ और सन के बीच में, किसी भी प्लैनेट और सन के बीच में होता है। बाद में अर्थ और अन्य बॉडी के बीच में उन्होंने देखा, बाद में उन्होंने उसको जनरलाइज कर दिया कि भाई हर दो मास पार्टिकल के बीच में फोर्स लगता है, जहां कैपिटल जी आप जानते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट होता है और इसकी वैल्यू अभी हम बता चुके हैं six point six seven into ten power minus eleven newton metre square upon K G square होता है। कोई बात नहीं, होता है ऐसा। ठीक है, अब लिखिए क्या हो गया छुट्टी के चक्कर में, हाँ होता है। अब लिखिए law of gravitation in vector form, law of gravitation in vector form या Newton's law in vector form. अच्छा, ये जो फोर्स है ये वेरी लॉन्ग डिस्टेंस पे भी एप्लीकेबल होता है। ठीक है, अब सिंपल सी बात, जब इसके न्यूमेरिकल आएंगे तो आप जानते हैं छोटे-छोटे प्लैनेट्स होते हैं, कुछ हजार करोड़ किलोग्राम के, कुछ हजार किलोमीटर दूर होते हैं, तो इनके कैलकुलेशन में कुछ हजार किलोमीटर वाले होते हैं, ध्यान रखिएगा। आप समझते हैं कितने हल्के प्लैनेट होते हैं और कितनी हल्की दूरी पर होते हैं, इसलिए कैलकुलेशन में डिजिट्स कितनी छोटी होंगी आप जानते हैं। लेकिन Newton's law in vector form देखिए ध्यान से, Newton's law in vector form. देखिए थोड़ा वेक्टर को रिमाइंड करिए, पहले तो वेक्टर को रिमाइंड करिए थोड़ा सा अपनी। देखिए जब कोई वेक्टर पढ़ाया गया था, जब उसमें बताया गया था एक यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर क्या बताया गया था कि ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है। अगर मैं इसमें एक कैप लिखता हूं तो इसका मैग्नीट्यूड वन होता है, और इसकी वैल्यू क्या बताई गई थी, vector A upon mod of A is equal to A cap. अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो mod of A into A cap gives you A vector. यानी किसी मैग्नीट्यूड को, किसी मैग्नीट्यूड को जिस डायरेक्शन में वो काम कर रहा है उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो हमको वेक्टर क्वांटिटी मिल जाती है, ये हम जानते हैं। ठीक है, अब जरा Newton's law में हम अप्लाई करते हैं। देखो ध्यान से, ये दो मास पार्टिकल हैं ए और बी, इसका मास एम वन है, इसका मास एम टू है, और इनके बीच की दूरी है आर है। <clears throat> बीच की दूरी का मतलब आप कह सकते हैं कि दिस इज अ मैग्नीट्यूड। ठीक है, अब समझिएगा, वन पर टू की वजह से फोर्स लग रहा है, force acting on M one, force acting on M one due to M two. हम इसको लिख सकते हैं एफ वन टू, अभी वेक्टर की हम बात नहीं कर रहे, इसको हम लिख सकते हैं एफ वन टू लिख सकते हैं। अब देखो ध्यान से, ये किधर लगेगा, इधर की ओर लगेगा एफ वन टू वेक्टर। तो एफ वन टू की वैल्यू क्या होती है, वन अपान फोर, अरे sorry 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 sorry, actually में हम कूलम्ब्स लॉ में चले गए, वो इसमें इंटरमीडिएट कूलम्ब्स चल रहे हैं ना, हाँ जी, एक्चुअली इसमें इलेवेंथ वाले तो सब कोरोना मना रहे हैं, ट्वेल्थ वाले मरते ना क्या करते, उनकी मजबूरी है। अब जरा समझिएगा, एफ वन टू की डायरेक्शन क्या है, वन से टू की तरफ, तो हम जो यूनिट वेक्टर लेंगे वो भी वही लिखेंगे लेंगे। तो हम यहाँ यूनिट ले रहे हैं आर वन टू कैप, तो इसका किससे मल्टीप्लाई करेंगे, आर वन टू कैप से। ये बताने का तरीका अलग-अलग टीचर का अलग-अलग होता है। ठीक है, वो कहते हैं टू की डायरेक्शन में वन है तो टू वन लिखते हैं, हम कहते हैं वन से टू की तरफ हम ले रहे हैं इसलिए वन टू लिख रहे हैं। वो आप एक्सप्लेन कर सकते हैं कि आप क्यों ऐसा लिख रहे हैं। ठीक है, अच्छा, जब इस यूनिट वेक्टर को वेक्टर में कन्वर्ट करते हैं तो क्या आता है, G M one M two upon R square, इसको R one two vector upon R one two mod लिख सकते हैं। अब मॉड तो आर ही होगा ना, आर वन टू लिखो चाहे आर टू वन लिखो, तो ये हो जाएगा G M one M two upon R cube into R one two vector, ये एफ वन टू वेक्टर हो गया।
अब इसमें वन आर वन टू और are to one में कंफ्यूज मत होइएगा, क्यों नहीं, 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 कोई नहीं, नहीं, कोई जैसे कि बुक में लिखा आर टू वन, जिस बुक से मैं बता रहा हूँ आर टू वन लिखा हुआ है, लेकिन मैं कह रहा हूँ वन से टू की तरफ, ठीक है। अब को-, कुछ लोग कहेंगे टू खींच रहा है वन को, तो are to one बोल देगा वो, तो बोलने का तरीका है ना। अब ये तो हो गया force on M one due to M two. अब बात करते हैं force on M two, force on M two due to M one. तो इसका नाम दे दिया हमने एफ टू वन, ये भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है एफ टू वन, तो that is also G M one M two upon R square into, चूंकि इधर से इधर तरफ है तो मैंने are to one cap से मल्टीप्लाई कर दिया, are to one cap. ये हमारी अपनी मानी हुई डायरेक्शन है, हमको नहीं मालूम था, हम अपनी मानी हुई डायरेक्शन है। तो जब इसको वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो आएगा G M one M two upon R cube into R two one vector, ये हो जाएगा एफ टू वन वेक्टर। जरा देखिए, ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, दोनों में कौन सा पार्ट है जो अलग दिख रहा है आपको? दोनों में क्या अंतर होता है, क्या रिलेशन होता है R one two R two one में? As R one two is equal to minus R two one, so F one two is equal to minus F two one. तो ये जो दोनों फोर्स होते हैं वो equal and opposite in direction होते हैं। अब अगर हम कैपिटल जी यूनि-, अच्छा क्वेश्चन ये उठता है कि भाई ये बताइए, ये दोनों अट्रैक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, आप दिखा रहे हो डायग्राम में, तो अट्रैक्ट कर रहे हैं तो दोनों को मिल जाना चाहिए। अट्रैक्शन ये हो रहा है, ये, ये अपनी ओर खींच रहा है, ये अपनी ओर खींच रहा है, ठीक है, दोनों नक्शेबाजी में है जो आ नहीं रहे एक दूसरे के नजदीक। कारण है कि इसको इधर भी कुछ खींच रहे होंगे ना पार्टिकल, इसलिए न्यूट्रल रहे होंगे, लेकिन ये अट्रैक्शन इस प्रकार का होता है, ये इधर खींचता है, ये अपनी तरफ खींचता है, ठीक है। अब कैपिटल जी की डेफिनेशन लिखिए, definition of capital G, definition of capital G मतलब यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की डेफिनेशन बनाएंगे हम। तो पहले हैं, हाँ, तो आप जानते हैं कि as F is equal to G M one M two upon R square, तो यहां से जी की वैल्यू आएगी F R square upon M one M two. अगर हम M one equal to M two is equal to one unit ले लें और R is equal to one unit ले लें तो G is equal to F होता है। यानी अगर हम डेफिनेशन बनाएं तो हम कहेंगे कि universal gravitational constant is that force of attraction acting between two particles of unit mass placed at a unit distance. और कैपिटल जी की जो वैल्यू होती है, अच्छा इट्स वैल्यू इट्स यूनिट, पहले यूनिट की बात करें तो यूनिट इसकी आ जाएगी न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। अगर डायमेंशन की बात करें हम तो न्यूटन की आप जानते हैं M L T inverse two, metre square की एल स्क्वायर और अपान एम स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा M inverse one L cube T inverse two. और इसकी वैल्यू की बात करें तो six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर होता है। ये वैल्यू कैवेंडिश मेथड, कैवेंडिश साहब एक थे, उन्होंने निकाली थी। फिलहाल चूंकि आपसे मतलब नहीं है इसलिए हम बता नहीं रहे, नहीं अभी वो पूरा एक्सपेरिमेंट है, कैवेंडिश का एक एक्सपेरिमेंट है, उससे उन्होंने बताया था, इसलिए उसके बारे में बात नहीं कर रहे। कभी किसी दिन पढ़ाने का मूड नहीं होगा तब कैवेंडिश के बारे में बात करेंगे, ठीक है। खैर वो पढ़ने वाली चीज़ ही है। अब ये तो हो गया आपका कि भाई Newton's law of Gravitation होता क्या है, ठीक है। अब आते हैं अर्थ के बारे में। अभी तो हम बात देखिए, अभी बात ये कहाँ से बात उठी, अभी तो केपलर साहब के नियम से उन्होंने एक नियम निकाला था, केपलर से, केपलर के नियम को झांका था और वहां अपना, यानी he was peeping in the law of peeping कहते हैं झांकने को, हाँ वहां झांका और उन्होंने वहां से निकाला कि एक, एक फोर्स होता है जो प्लैनेट और अर्थ के सन के बीच में लगता है और वो म्यूचुअल फोर्स होता है। और फिर उन्होंने उसको जनरलाइज कर दिया कि भाई ये हर दो पार्टिकल के बीच में काम करता है। अच्छा, अब अगर ऐसा काम करता है तो अब उन्होंने कहा ये बताइए क्या कूलाम्स लॉ में एप्लीकेबल है कि नहीं है, उसको करना नहीं है आपको है। भाई कूलाम साहब क्या कह रहे हैं, कूलाम साहब ने कहा था दो चार्ज पार्टिकल एक दूसरे को अट्रैक्ट भी कर सकते हैं, रिपेल भी कर सकते हैं। If they are having the same charge then they will repel each other. तो अगर मैं दो इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करूं तो दो इलेक्ट्रॉन पे सेम चार्ज होता है, तो अगर कूलाम को अप्लाई करता हूं तो according to Coulomb they will repel each other, और अगर मैं न्यूटन की बात करता हूं तो they will attract each other, और दोनों की बात करता हूं तो दोनों में जुत्तम लत्तम हो जाएगी, कहेंगे हम सही है, वो कहेंगे हम सही। तो हमने दोनों लॉज को देखा, हमने जब वैल्यू निकाली तो जो कूलाम का फोर्स था वो न्यूटन का फोर्स का ten to power forty three times ज़्यादा था।
तो अब इतना ज़्यादा फोर्स था कि वहाँ कूलाम्स का जो फोर्स था वो बहुत ही नेग्लिजिबल था। तो ऐसा नहीं न्यूटन वाज रॉन्ग, दो इलेक्ट्रॉन्स के बीच में Newton's law भी लगता है, लेकिन कुलामियन फोर्स की तुलना में जो न्यूटोनियन फोर्स होता है वो कम लगता है। आपकी आंखें कुछ नींद टाइप की ऐसे ऐसे कर रही हैं, कैसा लग ही रहा है हमको? हाँ, ब्राइटनेस देख लीजिएगा, ठीक है। तो समझ में आ गई बात। तो कूलाम्स फोर्स भी होता है वहाँ, न्यूटन्स फोर्स भी होता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हमें अट्रैक्शन फोर्स से ज़्यादा रिपल्सन लगता है। अब मान लिया एक दस, दस रुपए का सिक्का बाहर पड़ा हुआ है तो आपको बड़ा अट्रैक्ट करेगा? नहीं करेगा। करेगा तो, और गोबर के ऊपर पड़ा है तो नहीं करेगा। दोनों फोर्स काम कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर अट्रैक्शन फोर्स कम लग रहा है, रिपल्सन फोर्स ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। और पाँच सौ गड-, पाँच सौ की गड्डी पड़ी हुई गोबर के ऊपर तो सोच सकते हैं ना, रुमाल धीरे से निकालेंगे और धीरे से ला करके बाथरूम में घुस जाएंगे और नहा धो करके बाहर निकलेंगे तो उसमें लिखेगा चिल्ड्रंस बैंक ऑफ इंडिया, तब तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा कि साला इतना दिमाग लगाया तब भी गड़बड़ हो गया। खैर वो तो अलग चीज़ है, फिलहाल हम बात कूलाम की कर रहे हैं। तो कुलामियन फोर्स न्यूटोनियन फोर्स की तुलना में बहुत ज़्यादा होता है। मैं वैल्यू नहीं की बात नहीं करूंगा, मैं केवल बताना चाहता हूँ। अब आते हैं अर्थ के ऊपर, जो कि न्यूटन साहब ने देखा था, सेब गिर रहा था, ठीक है। अब आते हैं Gravity. देखिए Gravity का मतलब क्या होता है, अर्थ हर बॉडी को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, कि जो अट्रैक्ट करने की क्षमता होती है उसको हम Gravity कहते हैं। यानी Gravity कह सकते हैं कि एक फोर्स है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है अर्थ के चारों ओर, जिससे किसी बॉडी को अपनी ओर अट्रैक्ट, अट्रैक्ट करती है। ऐसा नहीं अर्थ के चारों ओर ही Gravity होती है, हमारे चारों ओर भी Gravity होती है। जैसे कोई क्लास चलता है और आप जानते हैं कि इंग्लिश मैडम का पीरियड है, तो आप फौरन अरे आज मैं पढ़ाएंगी, आज वो सिंटैक्स सिंथेसिस पढ़ाया जाएगा, क्लास जरूर अटेंड करेंगे, तो वो उनकी Gravity है, ठीक है। और मैथमेटिक्स का पीरियड है तो कोशिश करते हैं आज ना आए तो अच्छी बात है, आ गए तो कोई बात नहीं है। नहीं वो तो गलत चीज़ है, क्लास तो सभी अटेंड करनी चाहिए। अच्छा नहीं तो नहीं, ये गलत चीज़ है। All the subjects are having its own. तो Gravity का मतलब होता है कि हर बॉडी के चारों ओर एक, हम बॉडी की बात कर रहे हैं, एक फील्ड होता है और वो दूसरी बॉडी को अपने अट्रैक्ट करने की क्षमता रखती है, तो वो उस बॉडी की Gravity है। हमारी ये Gravity है कि हम कहीं खड़े हो गए तो हम दस लोगों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेते हैं, हमको सुनने के लिए लोग आ जाते हैं, तो उसको हम Gravity कहते हैं। उसी प्रकार से अर्थ की Gravity है, तो लिखिए Gravity, यानी Gravity एक फोर्स होता है जिससे अर्थ अपनी ओर किसी बॉडी को अट्रैक्ट करती है। तो लिखिए gravity is the force, gravity is the force by which earth attracts a body towards its center. Earth attracts a body towards its center. अब इसकी इंटेंसिटी कितनी होती है, ताकत कितनी होती है, इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड कितनी है, तो लिखिए intensity of gravitation field, intensity of gravitation field. पहले इसकी जरूरत क्या है जरा समझिएगा। न्यूटन साहब कहते हैं कि ये म्यूचुअल फोर्स है, अगर अर्थ हमको अट्रैक्ट कर रही है तो हम अर्थ को कर रहे हैं। नियम यह है कि अगर मैं 10 मंजिल से कूद जाता हूं, कौन जीने से उतरे, बार बार लेफ्ट में जाए, जैसे बढ़िया ऐसे उतर जाओ, गए और जीने से वहां से छलांग लगा दी हमने। तो अर्थ के पास मास है तो मेरे पास भी तो मास है, तो अर्थ हमको अट्रैक्ट कर रही तो मैं भी तो अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा हूं। तो मैं नीचे आऊं अर्थ के तो अर्थ ही ऊपर आ जाए, हमको ऐसे गोदी ले ले, नहीं हो सकता है। तो ये भी तो होना चाहिए ना, ऐसा क्यों नहीं होता है? उसमें लग, गड़बड़ है कि हो सकता है अर्थ के पास ताकत ज़्यादा हो। तो इंटेंसिटी का मतलब होता है यूनिट मास पे जितना फोर्स एक्सपीरियंस होता है, that is intensity of gravitational field. तो लिखिए the force experience by the unit mass, the force experienced by the unit mass of body of a body is called intensity of gravitational field, is called intensity of gravitational field. अब मैं कंपेयर चूंकि अर्थ से करूंगा तब मालूम होगा कि इंटेंसिटी किसकी ज़्यादा है, इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड। अब जरा समझिएगा, अगर मैंने मान लिया कि भाई M E is the mass of earth है और M is mass of A P Vajpayee है, और दोनों एक दूसरे से आर डिस्टेंस पे हैं, तो दोनों पे जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है G M E into M upon R square. ठीक है, अब मैं intensity of gravitational field of earth की बात करता हूं। Intensity of gravitational field of earth की बात कर रहा हूं, तो मैं इंटेंसिटी लिख रहा हूं और अर्थ के लिए हम ई बना देते हैं। हमने क्या कहा, force experience by the unit mass. अब बताइए अर्थ की Gravity, अर्थ के इंटेंसिटी को कौन एक्सपीरियंस कर रहा है? मैं कर रहा हूं ना, अरे हाँ मैं कर रहा हूं भाई, तो एफ अपान मेरा मास होगा, तो यहां क्या आएगा, G M E upon R square.
अब चाहे यहाँ आर ई कर दो, जो भी आपको करना हो, आर ई कर दो ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि अर्थ के सेंटर से हम दूरी ले रहे हैं, आर ई ले लो, रेडियस ऑफ अर्थ लिख दो। अब जरा समझिएगा, अब एपी वाजपेयी की भी इंटेंसिटी आप बना निकालोगे तो इंटेंसिटी ऑफ पूरा लिखेंगे, intensity of field of and of AP Vajpayee, APB I A, short में लिखता हूं, बड़ा लंबा नाम हो जाएगा, अर्थ का तो छोटा है, मेरा नाम लंबा हो जाएगा। तो अब कौन एक्सपीरियंस करेगा, मास ऑफ अर्थ, तो आएगा जी इंटू मेरा mass upon R E square. अब प्रॉब्लम यहां दिख रहा है कि अर्थ की Gravity का जो इंटेंसिटी है उसके लिए अर्थ का मास आया है, और मेरी Gravity चूंकि अर्थ एक्सपीरियंस कर रही है तो मेरा मास आया हुआ है, तो साफ साफ दिख रहा है कि इसमें कौन बड़ी वैल्यू है, तो इसलिए अर्थ हमको अट्रैक्ट कर लेती है। ठीक है, अगर मेरे पास ताकत होती और हम ऊपर से हनुमान जी के कूदते जय श्री राम बोलते और हमारा मास अर्थ का डेढ़ गुना हो जाता है, तो अर्थ की ऐसी की तैसी वो उसको आना पड़ता मेरे ऊपर ऐसे, ठीक है, चोट उसको लगती, लेकिन अब चूंकि वो ताकत है नहीं हमारे अंदर, इसलिए ऐसा होता नहीं। अगर ऐसा होता तो फिर क्या बात थी। ठीक है, अच्छा, एक्सेलरेशन ड्यू टू Gravity के बारे में हम जानते हैं, तो अगला पॉइंट है acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity, acceleration से हम वाकिफ हैं, rate of change of velocity of a body. तो अगर वही बॉडी अर्थ सरफेस में है, अर्थ के, अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड में है और उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, तो हम कहेंगे rate of change of velocity of the body in the earth gravitational field, उसको हम अर्थ का Gravity कहते हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू Gravity. और इसकी जो स्टैंडर्ड वैल्यू होती है वो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है। ठीक है, ये स्टैंडर्ड वैल्यू है। और ख़ास बात यह है कि इसकी वैल्यू हम जब 9.8 लेके सॉल्व करते हैं तो एस सी वर्मा साहब 10 लेके सॉल्व कर देते हैं, और जब मैं किसी क्वेश्चन में 10 ले, ले लेता हूं तो वो 9.8 ले लेते हैं। अब बड़ा मुश्किल है, तो पहले <laughs> हमको दोनों से देखना पड़ता है आंसर मैच किससे कर रहा है, तो ज़्यादातर वो 10 लेते हैं। खैर वो तो बात की बात है।